आप सभी को IIMT परिवार की और सेश्वतंद्रता दिवस की हारदिक शुप कामना है नमस्कार मेर्चित कौशिक आप सभी का स्वागत करता हूँ IIMT मेड़े के विश्यसकार एक्रम हिस्ट्र अफ देरे में आजक दे मिली थी देश को आजादी पूरा हुआ था आजाद भारत का सप्टा लंबे संखट्स और तमाम कुर्बानियों के बाद 15 अगस्त, 1947 को देश को आजादी मिली थी भारत को आधिरात में आजादी मिली थी और भारतिये प्रधानमंत्री हर सोतंत्रिता दिवस पर 15 अगस्त को लागतिलिक की प्रचीर से जंडा फैराते हैं लेकिन 1947 में 15 अगस्त के बजाए 16 अगस्त को पंडित जवालाल नहरू ने जंडा फैराया था इसके पूर्व जवालाल नहरू और सदार पटेल ने महत्मा गांधी को पत्र लिखाता की इंडियन बैंक की आज की दिन हुई थी स्थापना स्वदेशी आंदोलन के रूप में 15 अगस्त 1907 को इंडियन बैंक के स्थापना की गई थी इंडियन बैंक की देश में 5,000 से ज़्यादा साखाए हैं और 20,000 से अधिक करमचारों के साथ बैंक सिवा में तक पर है हाल ही में नई वित्तेवर्स 2020-2021 के सुरुवात के साथ करीब 155 सार पुराने इलहाबाद बैंक का विले इंडियन बैंक में किया गया है बीते एक अपरेल से इलहाबाद बैंक का विले इंडियन बैंक में होने के बाद दोना बैंकों के लोगो एक साथ नजर आते हैं इंडियन बैंक का लोगो ऊपर और इलहाबाद बैंक का लोगो नीचे लगाया गया है आज के दिन हुई थी देश में पोस्टल इंडेक्स नंबर की शुरुआत। इसमें सेना के लिए अलग जोन बनाय गया है। सेना डाक सिवा यानी एपी एस के लिए 90-99 तक के कोड इस्तमाल किये जाते हैं। आज के दिन बंगलादेश में हुई थी सैनिक क्रांती। 15 अगस्त 1975 को बंगलादेश में सैनिक क्रांती हुई थी और राष्टपती शेख मुझी बुरहमान उनका बीटा और उनकी पत्ने को मौत के घाट उतार दिया था। खौंडेगर मुस्ताक एहमत के नितर्त में नहीं सरकार गठन किया गया था। सैनिक क्रांती में मुझी बुरहमान की बेटी शेख हसीना और उनकी बहन बच गई थी क्योंकि उस समय दोनों यूरोप में थी। इस हत्याकांट के लगभग 22 साल बाद 1997 में से एक हसीना सता में आई तो फारुक रहमान समेत उनके पांस साथों को रफ्तार कर लिया गया और 27 जनवरी 2010 को फांसी दे दी गई। आज के लिए बस इतना ही कल फिर भेट होगी इत्यास में दर्ज कुछ और मेहत पुन घटनाओं के साथ और अब आज का राशिफल जोतिस्वाग्यानिक गुर्दे भारत गयान बुशन जी द्वारा 15 गस ते दिन सोंबार आज का विशय है मन का सुक। मेश आपके मन के सुक के लिए भागय चुवालिश प्रतीशत विध्यारतियों को मैनत अधिक करनी होगी आचानक धनलाब के योग है परिवार का महल कुछन मा रहेगा पटन पाटन से लाब होगा विध्यारतियों के लिए अनकुलताय बर्यानी के योग है शुब रंग पर सियम बरते जगड़े के योग है शुब रंग नारंगी तथनिशेद रंग नीलाव सफेद मिथुन मन के सुक के लिए भाग एक तालिश प्रतीशत आर्थिक इस्तिति अच्छी रहेगी जिवनसाति के स्वास्त का ध्यान लखें पारिगवारिक स्वास्त में सुधार क के प्राप्ति संब्भ है कठिंग प्रेश्टम से सोच में सकात्मक्त आएगी सुकत समय चल रहा है इच्छाय पूरी होंगी काड़ेचे तुमें लापरवाही नावरते हानी के योग है शुब रंग नारंगी सफेद थनिशेद रंग हरावय पीला सिंग आपके मन के सुक प्राप्ति के योग है मनरंजन और भोग गिलासी परवर्ति में खर्च होगा प्रतियों की परिक्षाओ के लिए समय उत्तम है संतान के समध में सुब समाचावरों के योग है शुब रंग गुलाभी तथनिशेद रंग जामनीव चलेटी कन्या आपके मन के सुक ले भागे तुरेपन पर्तिशन आयवे की तरह उपलब्धियां का सवन्तुरन बना रहेगा मनुवांच से सफलता मिलेगी खुम महनत करें अच्छा फल प्राप्त होगा कारोबार में अपेक्षा नुरुप सफलता प्राप्ति के योग हैं शुबरंग धानी नारंगी तरह निशेद रंग बसंती वजामनी तुला आपके मन के सुक के लिए भागे छर्ते प्रतिशन आपके विभाईक जीवन की नीजी बाते उजागर हो सकती हैं कोई भी अनेतिक कारे करने से पहले परणाम ध्यान में रखें करियर के लिए समय अनकूल चल रहा है कारे छेत्र में साबधानी बढ़ते समस्य उत्पन होने के योग हैं शुबरंग सभी परकार का सपीत थन शेद रंग का अलाव सिलेटी भरष्षिक आपके मन के सुक के लिए भागय पचास प्रतिशत नौकरी व्यसाई की द्रस्टी से समय अनकूल है प्रेम प्रसंग में अनकूलताय रहेंगी घर भार सभी और से सहयोग प्राप्त होगा शुबरंग नारंगी सफेत थन शेद रंग काला वजामनी धनू आपके मन के सुक के लिए भागय सततर प्रतिशत अपने करीबी लोगों से मिलने का मौका मिल सकता है वित्ति स्थितिका ख्याल लखने जरूरत है तथा फिजूल खर्ची पर पावंदी रगा सकते हैं कारेशेति में नवीन योजरय बनाने के योग हैं शुबरंग पीला वसंती मस्ट जड़त निशेद रंग हरा धानी काही मकर मन के सुक के लिए भागत त्रेपन प्रतिशद मन कुछ खिने रह सकता है परन्तु परिशान ना हो प्रणाम प्राप्ती पर मन हर्शित होगा भविश्य को सुधारने के लिए आज पर ध्यान केंदित करेंगे आपके कारो अविन योगदान को आनता मिलेगी कारोबार में अपेक्षद लाप्राप्ती के योग है शुबरंग स्लेटी सफित निशे दरंग गुलाबी विलाल कुम्ब मन के सुकले भागत चोवन प्रतिशद परिवार के साथ अच्छ समय वतीत हो सकता है आपको अपनी सकरात्मत्ता उर्जा का संचार करना होगा किसी को अच्छा ना लगे ऐसा बोलने से बचे आपके छवी खराब हो सकती है वर्त के तनाव से मुक्ती के योग है शुबरंग स्लेटी तथन निशे दरंग काही मीन अधिक जानकारी के लिए संपर करें जो 30 वे ज्यानिक गुरुदे भारत ज्यानबूशन जी को आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे देश दूने के ने जानकारों के साथ तब तक देखते रहे हो सब्सक्राइब कीजिए आई आएमटी मीडिया